Majagahe है। आज हम लोग बनाएंगे मंचूरियन राइस, वो भी स्ट्रीट स्टाइल। वैसे भी बहुत दिन के बाद में मैं वीडियो डाल रही हूँ। एक्चुअली कुछ प्रॉब्लम की वजह से मैं काफ़ी दिनों तक वीडियो नहीं डाल सकी, इसलिए I am so sorry. तो आज मैं वीडियो बना रही हूँ, मतलब बनाई हूँ, और ये Street Food है। तो आज हम लोग बनाएंगे, जैसे कि मैंने पहले ही बताई आपको, मंचूरियन राइस है जो कि सबको पसंद आता है और बहुत ही ज़्यादा चटपटा बनती है। तो सबसे पहले क्या करना है, एक्चुअली मैं थोड़ा लेट वीडियो बना रही हूँ। तो ये क्या हुआ है, पहले ही ये भैया ने इसमें थोड़ा तेल डाले हैं। तेल को अच्छी तरह से गर्म कर लें। उसके बाद में अदरक लहसुन का पेस्ट डालें, थोड़ा सा हाफ टेबल स्पून के करीब। उसके बाद में पत्ता गोभी डाले हैं और सभी को अच्छी तरह से मिक्स करते हुए इन्हें टॉस किए हैं। मतलब ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है, हल्का सा क्रिस्पीनेस रखे हैं। उसके बाद में इसमें ही मंचूरियन के बॉल्स डाले हैं। मंचूरियन के बॉल्स जो है वो पहले से ही बना के रखे थे, तो ये मंचूरियन के बॉल्स डाले हैं और सभी को अच्छी तरह से मिक्स कर ले हैं। ये देखिए इस तरह से मिक्स कर ले। उसके बाद में उसमें क्या करना है, राइस डालना है। राइस भी पहले से पका के रखे थे, तो राइस को डालें और सभी को अच्छी तरह से इस तरह से मिक्स कर ले। देखिए इस तरह से मिक्स करना है। उसके बाद में इसमें ही कुछ सोया सॉस वगैरह डाले हैं। तो सबसे पहले डाले हैं टोमेटो सॉस, उसके बाद में इसमें ही सोया सॉस डाले हैं, उसके बाद में इसमें ही चिली सॉस डाले हैं। ये देखिए इस तरह से। उसके बाद में इसमें ही सॉल्ट डाले हैं। सॉल्ट जो है ना वो बहुत ही कम डाले हैं, क्योंकि सोया सॉस में ऑलरेडी नमक रहता है, तो जितना टेस्ट है, मतलब टेस्ट के अनुसार डालते हैं, उससे फिफ्टी परसेंट कम ही नमक जो है वो डालना पड़ता है। तो नमक डाले हैं, उसमें ही अजीनोमोटो डाले हैं और सभी को अच्छी तरह से मिक्स करते हुए इन्हें कम से कम थर्टी सेकेंड पका है, बहुत ज़्यादा नहीं पकाए हैं, थर्टी सेकेंड पका ले। उसके बाद में क्या करना है, इसमें ही और ज़्यादा थोड़ा चटपटा और टेस्ट लाने के लिए क्या किए हैं, थोड़ा सा सोया सॉस और टोमेटो सॉस एक्स्ट्रा डाले हैं। ये देखिए इस तरह से। उसके बाद में फिर से सभी को अच्छी तरह से मिक्स करते हुए कम से कम थर्टी सेकेंड पकाए हैं। ये जो प्रोसेस है ना, ये हाई गैस में ही करना पड़ता है, तभी ये इसका जो टेस्ट है वो क्रिस्पीनेस आती है। तो इस तरह से पकाए हैं, पक गया है ऑलमोस्ट। उसके बाद में थोड़ा सा ऊपर से पत्ता गोभी डाले हैं। आप चाहे तो शिमला मिर्च कटी हुई गाजर भी डाल सकते हैं, उससे भी इसका जो टेस्ट है ना बहुत ही गजब की आती है। तो ये डाले हैं। ये हमारी जो Rice Manchurian है पक गया है। ये देखिए आप देख सकते हैं। उसके बाद में गैस को बंद कर दें और इन्हें गर्मा गर्म ही टोमेटो सॉस के साथ में या फिर ऐसे भी खाने के लिए सर्व कर सकते हैं। धन्यवाद। थोड़ा ज़्यादा चटपटा बनाने के लिए आप क्या कर सकते हैं, इसमें जब आप अदरक लहसुन के पेस्ट डाल रहे हैं ना, उसके साथ में हरी मिर्च का भी एक दो हरी मिर्च का पेस्ट डाल सकते हैं। तो उससे क्या होता है, ये बहुत ही ज़्यादा चटपटा बनेंगे। अगर आपको ज़्यादा चटपटा नहीं पसंद तो आप इसमें थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं। मैं बताना भूल गई थी, इसलिए मैं एंडिंग में बता रही हूँ। तो इस तरह से आप थोड़ा और ज़्यादा चटपटा बना सकते हैं।